स्वागत है दोस्तों आपका मेरे YouTube channel do you know that पर। आज मैं आपको ऐसे मज़ेदार और नए facts बताऊंगा जिसे जानकर आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आप मेरी वीडियो को लाइक भी जरूर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और हमारी आज की वीडियो के पहले fact की तरफ चलते हैं। दोस्तों, किसी भी दुकान को चलाने के लिए उसका नाम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम दुकानों का नाम अक्सर अपने नाम पर रख लेते हैं तो कभी भगवान के नाम पर भी रख लेते हैं। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी दुकान के बारे में बताऊंगा, ऐसी दुकान के नाम के बारे में बताऊंगा जिसे सुनकर आप आश्चर्य में पड़ जाएंगे कि ये कैसा नाम है और हो सकता है आप हंसने भी लग जाएं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि उस दुकान का क्या नाम है। दोस्तों, जयपुर में जल महल के पास रामगढ़ मोड़ चौराहे पर स्थित एक कचौरी की दुकान है जिसका नाम दुश्मन कचौरी वाला है। जी हाँ दोस्तों, दुश्मन कचौरी वाला। दोस्तों, इनकी इस दुकान के नाम की वजह से इनकी दुकान इतनी प्रसिद्ध हो चुकी है कि इनके पाँच रुपए के कचौरी समोसों के लिए बहुत ही ज़्यादा भीड़ लग जाती है। दोस्तों, इनकी दुकान का नाम पूरे जयपुर में बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हो चुका है। आपको ये fact जानकर कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चलिए अब हम आज की वीडियो के दूसरे fact की ओर चलते हैं। दोस्तों, इंसानों की आवाज़ निकालने के मामले में अगर बात करें तो हम पक्षियों में सबसे पहले तोते का ही नाम लेते हैं, पर अब एक ऐसा मामला सामने आया है जिसमें बतख भी इंसानों की तरह बोल रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, बतख भी इंसानों की तरह बोल सकता है। रिपर नामक इस ऑस्ट्रेलियाई मस्क डक ने you bloody fool बोलकर सबको हैरान कर दिया था। जी हाँ दोस्तों, इस बतख ने you bloody fool बोलकर सबको आश्चर्यचकित कर दिया था। आपको ये fact जानकर कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। चलिए अब हम आज की वीडियो के तीसरे fact की ओर चलते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर अपनी ज़िंदगी में बहुत धोखे खाए होंगे, बहुत सारी चोरियां भी देखी होंगी, लेकिन आज जो मैं आपको बताने वाला हूं यह अब तक का भारत का सबसे बड़ा ठग था। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं, भारत का अब तक का सबसे बड़ा ठग नटवर लाल था, जिसने एक बार राष्ट्रपति भवन और दो बार लाल किले तथा तीन बार ताजमहल को बेच दिया था। और दोस्तों, इतना ही नहीं, नटवर लाल ने एक बार तो राष्ट्रपति के फर्जी हस्ताक्षर करके एक बार संसद भवन को भी बेच दिया था। नटवर लाल ने एक बार राष्ट्रपति से कहा था कि यदि आप मुझे इजाज़त दें तो मैं भारत के ऊपर से विदेशियों का सारा कर्जा उतार कर विदेशियों को वापस भारत का कर्जदार बना सकता हूँ। दोस्तों, आपको ये fact जानकर कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। चलिए अब हम आज की वीडियो के चौथे fact की ओर चलते हैं। दोस्तों, आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्ज खलीफा है जो कि दुबई में स्थित है। लेकिन दोस्तों, आज बुर्ज खलीफा के बारे में मैं आपको और भी बहुत कुछ बताऊंगा, जैसे कि बुर्ज खलीफा में कुल 304 होटल है और 900 अपार्टमेंट है। और दोस्तों, इसी के साथ साथ बुर्ज खलीफा में 35,000 लोगों की एक साथ रहने की व्यवस्था भी है। दोस्तों, इस इमारत में हर रोज लगभग 9,46,000 लीटर पानी का उपयोग किया जाता है, जिसे कम से कम 100 किलोमीटर पाइपों के द्वारा ऊपर तक पहुंचाया जाता है। और दोस्तों, इस विशालकाय इमारत में इतनी एसी लगी हुई है कि हर साल उनसे इतना पानी निकलता है कि जिससे ओलंपिक के चार स्विमिंग पूल भी भरे जा सकते हैं। दोस्तों, आपको बुर्ज खलीफा का ये fact जानकर कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चलिए अब हम आज की वीडियो के आखिरी fact की ओर चलते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया में 250 ऐसे मृत लोग हैं जिन्हें बर्फ में जमा कर रखा गया है। दोस्तों, ऐसा इसलिए किया गया है कि क्योंकि वैज्ञानिकों का मानना है कि इंसानों को वापस भी जिंदा किया जा सकता है। और दोस्तों, इसी वजह से लगभग 250 मृत लोगों को आज भी बर्फ में जमा कर रखा गया है ताकि भविष्य में किसी तकनीक से उन्हें वापस जिंदा किया जा सके।
दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या इंसान को विज्ञान द्वारा वापस जिंदा किया जा सकता है? आप अपना सुझाव प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही मज़ेदार और नए facts जानने के लिए प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और नए वीडियो अपडेट के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।